दम्मपद गाथा कथा नंबर 6767 बहुत सारे लोग जो काम करते हैं ऐसे काम कर जाते हैं जो बाद में पश्च आते हैं कि ये काम हमने क्यों किया बाद में उनको बहुत ज़्यादा संताप होता है बहुत ज़्यादा उनको गिल्ट फील होता है बहुत ज़्यादा उनको रिग्रेट होता है एक किसांग की कहानी है यह कि कुछ चोर होते हैं उनका काम चोरी करने का है जब वो चोरी करते हैं तो चोरी करने लिए धन का बटवारा करते हैं धन का बटवारा जिस खेत में करते हैं उसमें उनका कुछ धन छोड़ जाता है क्योंकि चौर है तो उनका जल्दी जल्दी धन बड़वारा करके वहां से भागने का पुर्ण होता है क्योंकि चोरी की है उन्हें तो चौर का दिल बहुत छोटा होता है डर बहुत लगता है उसे कोई देखना ले इसलिए अपने काम बहुत जल्दी में निम्टाते हैं और आसपास का ध्यान वे उनको कई बार नहीं रहता वो धन जब किसान अपने खेत पर जाता है तो वहाँ उसको पड़ा हुआ मिलता है धन को देखके उसको लालच आ जाता है और वो धन को वही खेत में डार देता है कुछ समय बाद वो चोर पकड़े जाते हैं चोर पकड़ने पर माल बरामत किया जाता है और जब माल बरामत होता है तो जो राज कर्मी होते हैं राजा के कर्मी होते हैं सिपाई होते हैं वो उससे पूछते हैं कि बाकी माल कहा है अब चोरों को भी नहीं पता कि बाकी माल कहा है तो वो उससे पूछते हैं कि माल कहा गया तो वो कहते हैं कि हमने तो माल को वहाँ बैठके बाटा था या तो वहीं रह गया होगा या फिर माल उतना ही होगा तो सिपाही उनकी निशान देही पर उस खेत में आते हैं खेत में आने पर देखते हैं कि वहाँ वो माल नहीं है किसान काम कर रहा है तो किसान से वो पूछते हैं कि यहां क्या तुम्हें कुछ माल या कुछ धन मिला किसान चुकि सक पका जाता है उसना चोरी की है उसके मन में चोरी है, उसके चेहरे पे चोरी के भावाते हैं वो मना कर देता है लालाच के कारण तो सिपाही उसको तार जाते हैं, देख जाते हैं कि यह जूट बोला है और वो पूरे खेत को खोदने का आदेश देते हैं जब खेत को खोड़ा जाता है तो उसमें वो धन बरावाद होता है चूरी का माल रखने के में और चूरी के माल को नहीं बताने के जुर्म में सिवाही उसको पकड़ कर ले जाते है और वहां उसको उसके किये की सजा के हिसाब से सजा मिलती है हाला कि उसमें चूरी नहीं की मगर चूकि उसमें नियत बदल गी उसकी उसमें गरत काम किया दूसरे के धन पर लाले डाला इसलिए उसको ये सजा मिली तब भगवान बुद्ध ने ये गाथा कही जो गाथा नमबर 67 है नैतं कम्मं कतं साधू साधू के यहाँ दो मतलब होते है एक मतलब तो होता है ठीक है ठीक है यानि अच्छा है ऐसा ही होना चाहिए ऐसा ही होना चाहिए आमीन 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 और दूसरा जो साधू का मतलब है वो है सीलवान यानि कि जो व्यक्ती सीलवान होता है उसको भी साधू कहते है जो सीलो का आच्रण करता है तो यहाँ जो मतलब है वो साधू का है सही वाला नयमाने नहीं तंग माने वहह, कमंग माने काम को कटंग माने किया हुआ साधू यँग कतवा अनुतपती कतवा करके अनुतपती माने पषचत आप हो, रिग्रेट हो या जिसको मनोव accurately हो यानि कि जिसका मनोव determination हो इसका मतलब हुआ है कि नहीं करना चाहिए किसी सही व्यक्ति को वह काम जिसे करके बाद में पच्टावा हो यस असु मुखी रोदंग यस माने जो की असु मुखी रोदंग गा मतलब है जो आसुओं से मुखक से आसुओं को आए यानि कि वो रोए और रोदंग माने रोने को विपाकंग पटी सेथी विपाकंग माने है परिणाम और पटी सेथी माने है सेवन प्रती सेवन करता है क्योंकि ऐसे काम को करके संताप होता है पच्छताप होता है रिग्रेट होता है बाद में ऐसे काम को करके आखों से मुख पे आशु आते हैं जब उसका परिणाम सेवन करते हैं यानि कि जब उसका परिणाम आता है हम अपने जीवन में बहुत सारे काम, छोटे बड़े जो दुस आचन है, जो हमारा खराब आचन है, जो हमने सीखा है, जो हमने सिखा है जाता है, उसके तेहत में करते आते हैं बच्पन से हमें चोटी मोटी बातों को चोटा मोटा समझ के हसी में टाल देते हैं जो आगे जाके बड़ी होती चली चली जाती है और हमारे लिए वो सत्य हो जाती है सत्य का मतलब है कि वो बाते हमाली है सच हो जाती है बाद में जाके जब वो बड़ी होती उनका प्रनाम आता है तो बहुत नुक्सान दाएक है जूट बोलना, चोरी करना ज्यादा खाना खाना या बहुत कम खाना खाना ऐसे आचरण या वेबचार करना या वेबचार के लिए परसाहिन करना या वेफचार अगर किसी ने किया है तो उसको छपाना क्रोध करना, हीर्षा करना, चोरी करना या चोरी को छपाना या हत्या करना, या हत्या कारण को पैदा करना या हत्या के कारण को छपाना, या हत्या करने वाले को छपाना या उस त्यात्या करने वाले को सेल्टर देना या उसकी साहता करना गमन करना, लालच करना, हिंसा करना या जो आपका नहीं है उस पर जबर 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 गतार बुरा काम करता है, उसकी सोच बुरी हो जाती है, उसका परिवाद बेकार हो जाता है, उसके घर कोई आना जाना पसंद नहीं करता है, एक वेक्टी जो देश के हित में और अहित में इतना ज्यादा काम करता है, हित वाले को सब पसंद करते हैं, मगर जो अहित में काम कर देश को खराब करता है देश को लूपता है यफचार करता है रिस्वत लेता है कमिशन लेता है लोगों का ध्यान नहीं रखता है अलंद उनके परणाम जबाते हैं तो बहुत बहुत परणाम होते हैं यह राजा से लेके रंक तक के लिए सभी के लिए काम करता है क्योंकि मन स सबी के साथ होता है इसलिए इस कथा के नुसार कभी भी ऐसा काम ना करें जो बाग में पच्टा न पड़े धन्यवाद आप सबी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो ओडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है, हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है, उनी की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे, कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है, धन्यवाद गच्छाम। तम्मं सेनं गच्छाम। संगं सरेनं गच्छाम। संगं सरनं गच्छाम। तुम्तियं पी बुद्धं सरनं गच्छाम। तुम्तियं पी बुद्धं सरनं गच्छाम। तुम्तियं पी धम्मं सरनं गच्छाम। तुथियं पी नमं सर्नंग च्छामी दूथियं पी संगोन सर्नं च्छामी तर्दियं पी बुद्धम सर्वाइब तर्दियं पी धुद्धम सर्वाइब तर्दियं पी संगों सर्वाइब तर्दियं पी संगों सर्वाइब साथु, साथु, साथु कामेस मिच्चरविर्मनी सिखापदन्स्माधियामी कामेस मिच्चरविर्मनी सिखापदन्स्माधियामी कामेस मिच्चरविर्मनी सिखापदन्स्माधियामी